नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन UP TGT KALA भाग तीन में, और चैप्टर का नाम है प्रागैतिहासिक चित्रकला थ्री। ये प्रागैतिहासिक चित्रकला का लास्ट वीडियो है, तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, निम्न में से कौन सा एक विश्व की प्राचीनतम प्रागैतिहासिक चित्रकला का केंद्र है? तो ये विश्व की प्राचीनतम प्रागैतिहासिक चित्रकला का केंद्र है, तो वह है, आंसर होगा बी, भीमबेटका। भीमबेटका यानी प्राचीनतम का मतलब होगा ये जो है चित्र प्राप्त हुआ है तीस हजार ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व के हैं यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर दो है, भीमबेटका की पाषाण गुफाएं स्थित है। तो भीमबेटका की पाषाण गुफाएं स्थित है कहाँ पर? तो ये है विंध्याचल की पहाड़ियों में। आंसर होगा बी, विंध्याचल की पहाड़ियों में। और ये विंध्याचल की पहाड़ियाँ कहाँ पर है? तो ये मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। क्वेश्चन नंबर तीन है, भीमबेटका गुफा के चित्रों की खोज सर्वप्रथम किसने की? तो भीमबेटका चित्रों की खोज जो है सर्वप्रथम किसने की थी? तो ये खोज की थी Shri V S Wankar, Shri V S Wankankar, यानी सी इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार है, भीमबेटका की खोज हुई थी। तो भीमबेटका की खोज हुई थी किसके द्वारा हुई थी? तो ये हुई थी या कब हुई थी इसमें पूछ रहा है, तो ये उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। उन्नीस सौ अंठावन में भीमबेटका की खोज हुई थी। अभी ऊपर वाला क्वेश्चन नंबर तीन जो बताए हैं आपको, तो इसकी खोज किए थे श्री वी एस वांकड़, और इनका पूरा नाम है विष्णु श्रीधर वांकड़, जो उन्नीस सौ अंठावन में भीमबेटका की खोज किए थे। क्वेश्चन नंबर पाँच है, भीमबेटका नामक पहाड़ी में कितनी गुफाएं प्राप्त हुई हैं? तो भीमबेटका नामक पहाड़ी में कितनी गुफाएं प्राप्त हुई हैं? तो अगर गुफाओं की बात करेंगे तो इसमें जो है लगभग 600 गुफाएं प्राप्त हुई हैं। आंसर हो जाएगा बी, इसमें 600 गुफाएं। क्वेश्चन नंबर छः है, भीमबेटका की शिला उत्कीर्ण चित्रकारी किस अवधि की है? तो भीमबेटका की शिला उत्कीर्ण चित्रकारी किस अवधि की है? तो वह अवधि है पैलियोलिथिक युग का, पैलियोलिथिक युग का, पैलियोलिथिक युग का है ये। क्वेश्चन नंबर सात है, भीमबेटका किस शहर के पास स्थित है? तो भीमबेटका जो है किस शहर के पास स्थित है? तो वह शहर का नाम है भोपाल। आंसर हो जाएगा बी, भोपाल। यानी भीमबेटका जो है अभी भोपाल से भी 45 किलोमीटर दूरी पर है। ये भीमबेटका पश्चिम में स्थित है और इसको यूनेस्को ने जो है भीमबेटका शैलचित्रों को विश्व की विरासत सूची में भी शामिल किया है। क्वेश्चन नंबर आठ है, भीमबेटका में प्राप्त होने वाले शैलचित्र अधिकतर कहाँ बने हुए हैं? तो शैलचित्र अधिकतर कहाँ बने हुए हैं? तो ये बने हुए हैं कहाँ पर? तो ये दीवार व छत पर बने हुए हैं। कहाँ पर बने हुए हैं? दीवार व छत पे। क्वेश्चन नंबर नौ है, भीमबेटका के गुहा चित्रों में सबसे अधिक कौन सा रंग प्रयोग किया गया है? तो भीमबेटका के गुहा चित्रों में सबसे अधिक कौन सा रंग प्रयोग किया गया है? तो इसमें जो रंग प्रयोग किया गया है सबसे अधिक वह है लाल रंग। आंसर हो जाएगा डी, लाल रंग, या इसको जो है इंडियन रेड भी कह सकते हैं। अगर लाल नहीं दिया तो आप सफ़ेद पर लगा सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लाल या सफ़ेद रंगों में ही बने थे। क्वेश्चन नंबर दस है, प्रागैतिहासिक चित्र उत्तर प्रदेश में कहाँ है? तो प्रागैतिहासिक चित्र जो है उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? तो ये है लखनिया में। आंसर हो जाएगा सी, लखनिया। और लखनिया कहाँ पड़ता है? उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में। उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में पड़ता है लखनिया। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, मिर्जापुर की गुफाओं में सर्वाधिक चित्र इस विषय पर बने हैं। किस विषय पर बने हैं? तो ये बने हैं आखेट के विषय पर। आंसर आ जाएगा बी, आखेट। आखेट यानी शिकार से पशु आखेट को यहाँ पर दिखाया गया है मिर्जापुर में जितने भी गुफाओं में चित्र हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, प्रागैतिहासिक चित्रशिला चित्रों की खोज किसने की? तो प्रागैतिहासिक चित्र शिला चित्रों की खोज किसने की थी? तो ये खोज की थी जिनका नाम है Archibald Carlile. Archibald Carlile. Question number तेरह है, घायल सुअर का गुफा चित्र कहाँ है? तो घायल सुअर का गुफा चित्र कहाँ पर है? तो ये है मिर्जापुर में। आंसर हो जाएगा ए, मिर्जापुर में। तो मिर्जापुर में अभी आपको बताएं कि यहाँ पर जितने भी गुफा हैं इसमें पशु आखेट का चित्र चित्रित है। तो घायल सुअर का गुफा किस कहाँ पर चित्र है? तो ये मिर्जापुर में है। यहाँ पर सुअर, हिरण, गैंडा, बारहसिंगा, सांवर, ये सब जो है चित्र यहाँ पर बने हुए पशुओं के। क्वेश्चन नंबर चौदह है, मिर्जापुर में प्राप्त प्रागैतिहासिक चित्रों में नृत्य का दृश्य किस गुफा में अंकित है? तो नृत्य का दृश्य जो है किस गुफा में अंकित है? तो वह है लखनिया में। आंसर हो जाएगा सी, लखनिया। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, उत्तर प्रदेश में प्राप्त प्रागैतिहासिक चित्र कहाँ है? उत्तर प्रदेश में प्राप्त प्रागैतिहासिक चित्र कहाँ पर है? तो प्रागैतिहासिक चित्र है मिर्जापुर में। आंसर हो जाएगा डी, मिर्जापुर में। क्वेश्चन नंबर सोलह है, मिर्जापुर क्षेत्र की किन पहाड़ियों पर भारतीय गुफा चित्र बने हुए हैं? तो पहाड़ी का नाम पूछ रहा है कि मिर्जापुर क्षेत्र की किन पहाड़ियों पर भारतीय गुफा चित्र बने हुए हैं। तो पहाड़ी है कैमूर की पहाड़ियों पर। आंसर हो जाएगा डी, कैमूर की पहाड़ियों पर। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, होशंगाबाद क्षेत्र के आदमगढ़ पहाड़ी में चित्र है। तो होशंगाबाद क्षेत्र के आदमगढ़ पहाड़ी में चित्र है, ये किसका चित्र है? तो ये है प्रागैतिहासिक काल के। आंसर हो जाएगा ए, प्रागैतिहासिक काल के। यानी होशंगाबाद ये मध्य प्रदेश में पड़ता है और पंचमढ़ी से 45 मिनट लगभग 75 किलोमीटर की दूरी पर नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। और यह नगर से 5 किलोमीटर दूरी पर आदमगढ़ पहाड़ी है और इसी पहाड़ी पर जो है, पहाड़ी के जो ऊपरा ऊपरी भाग है उसमें एक दर्जन से अधिक श्रृंखलाबद्ध विशाल शिलाक्रय पाए जाते हैं, जहां प्रागैतिहासिक चित्रों का ज्ञान हमें देखने को मिलता है। क्वेश्चन नंबर 18 है, होशंगाबाद किस चित्रकला के लिए जाना जाता है? तो होशंगाबाद जो है शैल चित्रकला के लिए जाना जाता है। आंसर हो जाएगा सी, शैल चित्रकला के लिए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भारतवर्ष में प्रागैतिहासिक चित्र जिराफ ग्रुप कहाँ पाया गया? तो जिराफ ग्रुप पाया गया है कहाँ पर? तो ये पाया गया है आदमगढ़ में। तो आदमगढ़ कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर बीस है, पंचमढ़ी की खोज किसने की थी? तो पंचमढ़ी की खोज की थी जी आर हंटर ने। आंसर हो जाएगा ए, जी आर हंटर ने। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, पूर्व ऐतिहासिक कला केंद्र रायगढ़ स्थित है। तो रायगढ़ स्थित है कहाँ पर? तो ये है छत्तीसगढ़ में। आंसर हो जाएगा डी, छत्तीसगढ़ में। क्वेश्चन नंबर बाईस है, पंचमढ़ी की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित है? तो पंचमढ़ी की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित है? तो ये है मध्य प्रदेश के राज्य में। क्वेश्चन नंबर तेईस है, स्पेन का अल्टामीरा के समकक्ष कहाँ के शिलाचित्र हैं? तो स्पेन का अल्टामीरा के समकक्ष कहाँ के शिलाचित्र हैं? तो ये शिलाचित्र हैं पंचमढ़ी के। आंसर हो जाएगा ए, पंचमढ़ी के। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, उस विकल्प यानी उत्तर का चयन करें जो रायगढ़ के पूर्व ऐतिहासिक कला का हिस्सा नहीं है। तो वह है उदयगिरी। आंसर हो जाएगा ए, उदयगिरी। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत का आध्यात्मिक स्थान नहीं है? तो वह है सिंगनपुर नहीं है। तो ये थे वीडियो आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।